लिखे reduction of nitriles, तो मैं यहां first reduction method में लिखता हूँ, reduction of nitriles, लिखे reduction of nitriles, बहुत important है, check करेगा, और इसमें मैं आपको काफी important चीज़ बताने माल ला हूँ, देखे, nitriles, RCN के reduction से आपको amine मिल सकता है, बड़े आसानी से, क्योंकि nitriles में nitrogen भी होता है, और हमें amines में nitrogen चाहिए अब जरा सोचिए, मैंने यहां पर लिया R, उसके बाद C, और यहां पर triple bond होता है N, अब मेरी requirement क्या है जरा देखिए, आपको यहां से अगर amine बना रहा है, तो amine क्या होता है, इस nitrogen के पास 2 hydrogen तो amine में convert हो जाएगा, उस case में उसको यह carbon के साथ 2 bond तोड़ने है, उस case में आ अगर आपको यहां पर देखिएगा, दो hydrogen इसको provide करने है, इसका मतलब आप full reduction कराना चाहते हैं, तो आप यहां पर platinum इस्तेमाल करिए, पैलेडियम इस्तेमाल करिए, ठीक है, यहां फिर आप nickel इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी चीज को इस्तेमाल करिए, ठीक है, और साथ में hydrogenation कर दीजिए, तो hydrogenation आपको यहां पर करना है, hydrogen gas का इस्तेमाल करिए, तो जिससे finally इनका full reduction होगा, मतलब यह दोनों pie bond यहां से टूटेंगे, इसमें दो hydrogen इसको मिलेंगे, दो hydrogen इसको मिलेंगे, और यह amines में convert हो गया, यह R, CH2, NS2, अब मैंने थोड़ी देर पहले बोला, क यहां पर stiffens reaction में भी RCN को इस्तेमाल किया था, मज़े की बात बता रहों, जरह द्यांसे इसको चेक करिएगा, अगर आपने यहां पर stiffens reagent इस्तेमाल किया होता, stiffens reagent क्या है, मैं उसको नीचे लिखता हूँ, द्यांसे उसको चेक करेगा, stiffens reagent वो होता है, SNCL2 और प्लस HCL, ठीक है, इसको stiffens reaction कहेंगे, आप लोग एक बार जाके जरूर चेक करो, LD8 ketones में करवा रखा हूँ, यहां पर stiffens reaction अगर आपने करवाई, ठीक है, जो किसकी presence में होगी, SNCL2 और HCL, तो यहां पर full hydrogenation नहीं होता, यहां पर partial hydrogenation होता है, आप जाके जरह चेक करेगा, यह partial hydrogenation करके देगा, मैं यहां पर लिखता हूँ, partial hydrogenation, यह बहुत ही जादा important है, stephen's reaction, naming reaction है again, यहां पर क्या होगा, सिर्फ एक ही bond तूटेगा, दो bond नहीं, क्योंकि यह partial hydrogenation ही करेगा, पता है आपको यह छोटी छोटी चीज़े ही बहुत important होती है, मैं चाहता है तो आपको यह यहां प लेकिन नीचे में full reduction नहीं है, वहाँ पर partial reduction है, stephen's की यही खास बात है, partial मतलब यहां सिर्फ एक ही bond तूटेगा, एक hydrogen इसको मिलेगा, यानि कि आप किदर जा रहे हो, यहां पर RCH double bond NH, imines बनाईए आपने, यह बहुत important है, बाद में अगर imines का hydrolysis कर दोगे, तो वहां से क् जरा चेक करिएगा, मान लीजिए कि मैंने यहां पर इसका hydrolysis कर दिया, ठीक है, H3O positive, अगर आपने इसका hydrolysis कर दिया, तो इस case में यह bond तूटेगा, मतलब आपको H2O देना है, तो वह इस तरह से था, याद गरिए, comparison के लिए, दो hydrogen इनको मिल गए, एक oxygen इसको मिल गया, so finally यहां पर RCHO तयार हो गया, और साथ में ammonia gas बाहर निकल गई, अगर आपने evines का hydrolysis करवा दिया, तो तो आपको LDL मिलेगा, हम यहां पर क्या कर रहे है, LDL तो नहीं बना रहे, पर अगर आपने, फिर से ज़रा चेक करेगा, फिर से अगर इसकी reaction stiffens, reagent से करवा दी, यानि की SNCL2 और प्लस HCL से करवा दी, तो एक और बार यहां पर क्या होगा, hydrogenation और यह amine में convert हो जाएगा, अगर अगर आपको amine चाहिए, तो आपको एक और बार amine का reaction SNCL2 और HCL से कराना पड़ेगा, अगर एक बार और hydrogenation होगा, और अगर एक बार और hydrogenation होगा, तो यह amine में convert हो ज यहां पर यह खास बात है, Stephen's reaction की, यह बहुत important concept है, जिसको बहुत बार पूछा गया है, मैं वापस repeat कराता हूँ, देखें यहां पर आप nitrile को लीजिए, उसका हमें reduction करवाना है, reduction का मतलब यहां पर इस carbon और इस nitrogen को hydrogen, reduction का मतलब होता है, addition of hydrogen, ठीक है, अगर आप इसका full reduction कर आप सीधे amine तक पहुंच सकते हैं, खुद का दिमाग लगाई है कि इसमें अगर मुझे amine को में convert करना है इसको, तो दो bond तोड के इसको 2 hydrogen, इसको 2 hydrogen, अब 2 hydrogen मतलब full reduction करा रहे हो, 2 pi bond तोड रहे हो, यह काम में सक्षम कौन है, यह देखें आपर platinum, palladium, nickel, hydrogen gas flow करवाई है, आप यहाँ पर sodium का इस्तमाल किसमें कर सकते हैं, यहाँ पर mercury, amalgam, वो लेना है और प्लस साथ में आपको C2H5OH लेना है, यह भी लिखा तो यह भी सेमी काम करता है, यह भी बहुत ही powerful, बहुत ही जादा powerful reduction कर सकता है, reducing agent है, दोबारा समझा देता हो, फोकस करो, यह देखें, यहाँ पर platinum, palladium, nickel, hydrogen, gas, अब जरूरी नहीं कि यह लिखा मिले, यह भी लिखा मिल सकता है, तो आपको confusion में नहीं रहना है, note लगाईए कि sodium खुद C2H5OH medium के अंदर बहुत ही powerful reducing agent होता है, again यह यही काम करेगा, दोनों bone तोडेगा, और amine में convert कर देगा, अब देखें, सारा क सारा focus आपको reagent पे करना होता है, सबसे ज़्यादा ध्यान पूरी organic में reagent पे देना है, ठीक है, तो यहाँ पर यह substrate है, यह आपके reagent है, focus करो कि यहाँ पर यह दोनों full reduction आपको करके देंगे, यानि यह mines में convert करके देंगे, लेकिन अगर आपने यहाँ पर stiffens reduction reaction करवा दी, य अगर immune का आपना hydrolysis करवा दिया, तो LDI तक पहुंचोगे, तेक और chemical reaction आपको याद होगी, पैरलली, लेकिन अगर आपने तुरंत SNCL2 और HCL से reaction करवा दिया, hydrolysis की बजाए, अगर एक बार और partial hydrogenation करा दोगे, तो यह बचावा bond भी तूटेगा, और finally amine में convert हो जाएगा, अब यहाँ पर आपको देखो, पैरलली, पीछे वाला भी revise करा रहा हूँ, बहुत important है, जान से इसका screenshot ले लो, इसको copy के अंदर लिखो, parallel comparison से चीज़ें जादा अच्छे से याद होती है, ठीक है, so फड़ा-फड से इसका screenshot लो, उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, ले ल दिया होगा, अब अगले वीडियो में next preparation method के साथ मिलेंगे, तिल दन मैं आप से फिर से कहूंगा कि description box को जरूर चेक करो, कुछ ना कुछ homework आपको parallelly given होता है, उसके अलावा description box में और भी बहुत सारी information होती है, और जब भी आपको notification मिले, premiere videos का live आके देखिए, उसमें आपको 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 आपक